हेलो बच्चों, तो इस वीडियो में हम स्टार्ट करेंगे Geography, फिर उसके बाद हम लोग हिस्ट्री पढ़ेंगे, फिर पॉलिटी पढ़ेंगे, फिर जिसको हम लोग सिविक्स बोलते हैं, फिर इकोनॉमिक्स पढ़ेंगे। ठीक है बच्चों, तो पहला चैप्टर है India. तो पहला चैप्टर है Geography का, जो कि India Size and Location। तो बच्चों देखो, इस चैप्टर में हम लोग क्या-क्या पढ़ेंगे। अच्छा, एक एग्जांपल लीजिए, आपका घर, ठीक है, ये मान लीजिए आपका घर है, तो इसका कुछ Size होगा, ठीक है, उसको हम लोग किलोमीटर स्क्वायर या फिर मीटर स्क्वायर या फुट में, फुट स्क्वायर में काउंट, मतलब उसको कैलकुलेट करते हैं। उसी तरह India क्या है, बहुत बड़ा है, अपना प्यारा भारत बड़ा है, तो उसको हम लोग किसमें लिखते हैं, किलोमीटर स्क्वायर में उसको मेजर करते हैं। तो उसी चीज़ के बारे में इस ये चैप्टर उसी चीज़ में है कि India का नॉर्थ से साउथ लेंथ कितना है, ईस्ट से वेस्ट लेंथ कितना है, India का ज्योग्राफिकल एरिया कितना है as compare to other countries, India का एरिया कितना है, यूएसए से कितना ज़्यादा India का एरिया है या कितना कम एरिया है, चाइना से हम लोग ज़्यादा हैं कि नहीं है, India का रैंकिंग क्या है वर्ल्ड में एरिया के टर्म में। तो ये सब चीज़ हम लोग इस चैप्टर में डिस्कस करेंगे। और हो गया ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है, India नॉर्थ हेमिस्फेयर में लाई करता है या साउथ हेमिस्फेयर में लाई करता है, और इस तरह के क्वेश्चन हम लोग डिस्कस करेंगे इस, और जो बाकी क्वेश्चन है जो लास्ट में, तो वो सारा चीज़ यहाँ पे डिस्कस करेंगे। तो चलिए चैप्टर स्टार्ट करते हैं। तो देखिए पहला, अब इस लाइन बाय लाइन हम लोग, India is one of the ancient civilization in the world. It has achieved multifaceted socio-economic progress during the last 5 year. अब ये पूरा किताब तो पुराना है, तो ये 5 की जगह अब हम लोग को 7 डिकेड लिखेंगे। It has moved forward displaying remarkable progress in the field of agriculture, industry, technology and overall economic development. India has also contributed significantly to the making of the world history. तो देखो बच्चों, अगर आपने हिस्ट्री में पढ़ा ही होगा किन चीज़ के बारे में, हड़प्पा सिविलाइजेशन के बारे में, ठीक है, अशोक के बारे में पढ़ा होगा जो कि मौर्य सिविलाइजेशन, थोड़ा-थोड़ा तो पढ़ा होगा, फिर मेसोपोटामिया सिविलाइजेशन के बारे में भी पढ़ा होगा। तो ये आज से हज़ारों साल पहले भी ये प्यारा भारत था और आगे हज़ारों साल पहले बाद भी भारत रहेगा। तो वही बता रहा है कि India क्या है, बहुत ही पुराना सिविलाइजेशन है। ठीक है बच्चों, अब यहाँ पे आपने जब भारत आज़ाद हुआ, कब आज़ाद हुआ? 1947 में। उसके बाद आप देखिए कितना डेवलप कर गया, कहाँ से कहाँ पहुँच गए। हम चाँद पे जा चुके हैं, वहाँ पे अब मून मार्स में जा चुके हैं, अब मून में लैंड भी करने वाले हैं। तो बताइए हमारा साइंस को लेके फील्ड ले लीजिए, डेवलपमेंट ले लीजिए, या फिर आप टेक्नोलॉजी को लेके आज आपके हाथ में मोबाइल है तो देखिए India second largest mobile manufacturer है। तो ये क्या है, डेवलपमेंट ही है India का, ठीक है। मैं आपको पूरी तरह से एलोबरेट करके बता रहा हूँ छोटी छोटी चीज़ों को, ठीक है। तो ये सारा भी डेवलपमेंट है। अब देखिए India का Location, Location क्या है India का? India is a vast country lying entirely in the northern hemisphere. तो ये बात ध्यान रखिएगा कि India कहाँ लाई करता है, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में, ठीक है। अभी हम लोग इसको मैप में देखेंगे। The main land extend between latitude 8 degree 4 minute north and 37 degree 6 minute north. अब देखिए मिनट और सेकंड कैसे ये कैलकुलेट होता है, रीडिंग कैसे करना है। तो क्या बोला है, 8 डिग्री, तो देखिए 8 डिग्री ये हो गया। अगर ये सिंगल हाइपन है तो ये मिनट हो जाएगा, 8 डिग्री 4 मिनट नॉर्थ लिखा हुआ है, ठीक। अगर मैं डबल हाइपन दे दूं तो वो हो जाएगा सेकंड, ये बात ध्यान रखिएगा। तो कितना है India का, 8 degree 4 minute north and 37 degree 6 minute north. And longitude कितना है, 68 degree 7 minute east and 97 degree 25 minute east. अब देखिए आप ये भी तो कह सकते थे कि सर साउथ एंड वेस्ट की बात कहाँ कर रहे हैं, इसमें तो है नहीं। तो India जो है कहाँ पे लाई करता है, नॉर्थ ईस्टर्न हेमिस्फीयर में, ठीक है। नॉर्थ पोल में लाई करता है और नॉर्दर्न ईस्टर्न हेमिस्फीयर में लाई करता है। समझ रहे बच्चों, एक क्या हो गया लैटिट्यूड और लॉन्गिट्यूड, इसको हम लोग आगे एक क्लास में पढ़ेंगे। अब मैं आपको बता देना चाहता हूँ, ये देखिए इक्वेटर है, ये देखिए ये जो डॉटेड लाइन है, ये डॉटेड लाइन है, ये हो गया इक्वेटर, ठीक है। मैं अभी आपको रफ डाटा दे देता हूँ, ये हो गया इक्वेटर। अब यहाँ पे इक्वेटर में कितना डिग्री बनता है, तो वो 0 डिग्री बनता है। अगर आप ऊपर की तरफ ज-, बढ़ते जाइएगा, एक स्टेप आगे बढ़िएगा तो 1 डिग्री नॉर्थ होगा, अगर एक स्टेप नीचे आइएगा तो 1 डिग्री, अगर ऊपर जाइएगा तो 1 डिग्री नॉर्थ, अगर नीचे आइएगा तो 1 डिग्री साउथ। इसी तरह करके 2 डिग्री नॉर्थ, फिर 3 डिग्री नॉर्थ होते होते हम लोग कहाँ तक पहुँच जाएंगे, 180 डिग्री तक, ठीक है।
समझ रहे हो बच्चों? उसी तरह यहाँ पे देखिए, ये है लॉन्गिट्यूड का लाइन, ये लॉन्गिट्यूड का, ये लैटिट्यूड है, यहाँ से लैटिट्यूड का। अब ये देखिए इधर से जाते जा रहे हैं, इधर से ये हो गया thirty degree east, sixty degree east, ninety degree east, one twenty. अब देखिए India कहाँ पे लाई कर रहा, सिक्सटी डिग्री से लेके नाइन्टी डिग्री के बीच में लाई करता, नाइन्टी नहीं हंड्रेड डिग्री के बीच में लाई करता। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है लैटिट्यूड और लॉन्गिट्यूड को लेके, जो कि हम लोग आगे क्लास में पूरे एक्सप्लेनेशन के साथ पढ़ेंगे। लेकिन ये जो पॉइंट है, कौन सा लैटिट्यूड है और कौन सा लॉन्गिट्यूड है, वो हम लोग आप अच्छे से याद कर लीजिएगा। अब देखिए नेक्स्ट है द ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, जो कि 23 degree 30 minute north divide the country in almost two part. अब देखो यहाँ पे मैप में ले चलता हूँ आपको, ये देखो ये जो लाइन है ये, ये है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, ठीक है। एक मिनट बच्चों, ये क्या है, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, समझ रहे हो बच्चों? तो ये पूरा भारत को दो हिस्सों में डिवाइड कर देता है। अब आपको आगे बताता हूँ, और वो कितना डिग्री है उसका, 23 डिग्री 30 मिनट नॉर्थ। उसी तरह होता है ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न, जो कि भारत से क्रॉस नहीं करता है, ठीक है। अगला पॉइंट क्या कहता है, to the south east and south west of the mainland. South east समझ रहे हैं, देखिए ये हो गया नॉर्थ, ये हो गया साउथ, ठीक, ये हो गया वेस्ट, ये हो गया ईस्ट। अब आपसे क्या पूछ बोल रहा है, साउथ ईस्ट, तो ये वाला डायरेक्शन हो गया साउथ ईस्ट, ये वाला डायरेक्शन हो गया साउथ वेस्ट। तो क्या बोल रहा है कि साउथ ईस्ट में का, क्या लाई कर रहा है। अगर ये भारत का मैप बना लें ऐसे करके, ऐसे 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 गुजरात है, ऐसे ऐसे ऐसे, तो यहाँ पे बे ऑफ बंगाल लाई करता है, और बे ऑफ बंगाल में क्या है, अंडमान एंड निकोबार आइलैंड, तो वही है। और यहाँ पे क्या है, लक्षद्वीप आइलैंड। तो आपसे बोल क्या रहा है कि साउथ ईस्ट में क्या लाई कर रहा है, Andaman and Nicobar island and Lakshadweep island in the Bay of Bengal and Arabian Sea respectively. Andaman and Nicobar कहाँ लाई कर रहा है, बे ऑफ बंगाल में। और लक्षद्वीप आइलैंड कहाँ, लक्षद्वीप आइलैंड कहाँ लाई कर रहा है, तो अरेबियन सी में। ठीक है बच्चों, याद रखिएगा कौन सा Location किसका है। अब अगर भारत का Size का बात करें तो वो कितना है, the land mass of India has an area of 3.28 million square kilometre. कितना है, 3.28 मिलियन किलोमीटर स्क्वायर है। ये भी डाटा याद रखिएगा बच्चों। और अगर एरिया वाइज कंपेयर करें तो अपना प्यारा भारत सेवेंथ लार्जेस्ट कंट्री है वर्ल्ड का।
समझ रहे बच्चों, ये भी याद रखिएगा। India's total area account point two point four percent of the total geographical area of the world. देखो इस मैप में देखो, ये पूरा वर्ल्ड का मैप है, तो India, ये येलो कलर में जो India का Location दिखा रहा, तो ये कितना है पूरे वर्ल्ड के कंपैरिजन करें तो वो है 2.48%। समझ रहे बच्चों? ठीक है, चलिए आगे आते हैं। From figure 1.2 it is clear that India is the seventh largest country of the world. ठीक है, सेवेंथ, मैं आपको बताया था ना सेवेंथ लार्जेस्ट कंट्री है, समझ रहे बच्चों? तो ये भी इंपॉर्टेंट पॉइंट हो गया। India has a land boundary of about 15,200 kilometre and the total length of the coast line of the mainland including Andaman and Nicobar Island is 7516.6 kilometre. अब देखो बच्चों, ये भारत का मैप है, यहाँ से लैंड बॉर्डर स्टार्ट होता है, ये पूरा, ये पूरा कितना है 15,200 किलोमीटर। अगर वहीं पे हम लोग सी बॉर्डर की बात करें, ये कितना है, देखो यहाँ पे सी बॉर्डर है, ये सी बॉर्डर है, कितना है 7516.6 किलोमीटर। ठीक है बच्चों, तो ये भी याद रखिएगा। अगर मैं आपसे पूछूं कि India जो है सबसे ज़्यादा लैंड बॉर्डर किसके साथ शेयर करता है, तो वो किसके साथ शेयर करता है, वो बांग्लादेश के साथ शेयर करता है। किसके साथ? बांग्लादेश। ये भी याद रखिएगा। अब देखो हो गया 15,200 और 7,516.6 किलोमीटर। अगला पॉइंट क्या कह रहा, India is bounded by the young fold mountains in the north west, north and north east. अब देखो नॉर्थ वेस्ट, ये हो गया नॉर्थ वेस्ट, ये हो गया नॉर्थ वेस्ट, ठीक है, ये वाला एरिया नॉर्थ वेस्ट, ये हो गया नॉर्थ, ये हो गया नॉर्थ ईस्ट, ठीक है, नॉर्थ ईस्ट इधर हो गया। तो देखो यहाँ पे हिमालय है, ठीक है, तो हिमालय क्या है, newly fold, newly form mountain है। ये नेक्स्ट चैप्टर में मैं आपको पढ़ाऊंगा, ठीक है। तो ये न्यूली फॉर्म माउंटेन है। अब ये इधर भी माउंटेन है, तो ये भी न्यूली फॉर्म माउंटेन है। ये सब आपको टेक्टोनिक प्लेट्स में, जो कि आगे के क्लास में है, तो ये सब अभी हल्का से बता दे रहा हूँ। नेक्स्ट चैप्टर में हिमालय कैसे बना, उसका कितना पार्ट है, वो सब डिस्कस होगा, ठीक है बच्चों। अब आगे क्या कह रहा है, south of about 22 degree north latitude it begins to taper and extend toward the Indian Ocean, dividing into two sea, the Arabian Sea on the west and the Bay of Bengal on east. East. अब देखो भा-, बच्चों, टेपर होने का मतलब देखिए ये ऐसे टेपर हो रहा है ना, एरिया कम होते जा रहा, देखिए यहाँ पे कितना है लेंथ, ये फिर कम होते जा रहा, तो वही बता रहे हैं कि ये टेपर होते जाता है साउथ की तरफ, जो कि अरेबियन सी और बे ऑफ बंगाल में फिर डिवाइड हो जाता है। ठीक है बच्चों, Look at figure 1.3 and note that the latitudinal and longitudinal extent of the mainland is about 30 degree. अगर हम यहाँ पे बात करें, देखो 30 डिग्री कहने का मतलब ये देखो ये कितना है 68 डिग्री 7 मिनट, ये कितना है 97 डिग्री 25 मिनट। अगर इन दोनों को माइनस करें तो 30 डिग्री का वेरिएशन आता है, 97 माइनस 68 उसी के आसपास आ रहा। ठीक है बच्चों, अब इधर देखो ये कितना है 8 डिग्री फोर्थ, 8 डिग्री फोर्थ है बच्चों, और ये कितना है 37 डिग्री 6। अगर इन दोनों को माइनस करेंगे तो वो भी 30 डिग्री के आसपास आ रहा। ठीक है, तो वही कहना चाह रहा है इस लाइन से कि मेन लैंड अबाउट 30 डिग्री, जो लॉन्गिट्यूडनल है और लैटिट्यूडनल वेरिएशन है वो कितना है 30 डिग्री का। ठीक है बच्चों, नेक्स्ट है from Gujarat to Arunachal Pradesh there is a time lag of 2 hours. तो आपको पता होगा बच्चों कि गुजरात में सूर्य का किरण पहले मिलता है एज कंपेयर टू गुजरात। ठीक है, क्योंकि सूर्य किधर से उगता है, ईस्ट से उगता है और वेस्ट में ढलता है। ठीक है, तो इसलिए अरुणाचल में जल्दी सुबह हो जाती है, मतलब सूर्य का किरण जल्दी आएगा तो वो जल्दी सुबह हो जाती है as compare to western part of India. अगला है hence time along the standard meridian of India 82 degree 30 minute east passing through Mirzapur in Uttar Pradesh is taken as the standard time for the whole country. तो देखो बच्चों, ये जो है स्टैंडर्ड मेरिडियन है, ठीक है, ये जो है स्टैंडर्ड मेरिडियन है 82 डिग्री, और इसी से हम लोग टाइम जो भारत का, आप अगर यूएस जाइएगा, रसिया जाइएगा तो वहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट टाइम जोन होता है, लेकिन India में एक टाइम जोन है, और ये टाइम जोन कहाँ से सेलेक्ट होता है, स्टैंडर्ड मेरिडियन से। ये कितना डिग्री है, 82 डिग्री 30 मिनट ईस्ट। ठीक है, तो इसको ध्यान रखिएगा कि ये कितना है। ठीक है, और ये पूरा India के लिए ही, पूरा India के लिए वैलिड है, यहाँ पे डिफरेंट टाइम जोन नहीं है। आगे कह रहा है the latitudinal extent influences the duration of day and night as one moves from south to north. देखो बच्चों, लैटिट्यूडनल ड्यूरेशन क्या होता है, ये हो गया लैटिट्यूड, ये वाला लैटिट्यूड है ना। अब जैसे ऊपर जाइएगा तो लैटिट्यूडनल, तो डे और नाइट भी वैरी करता है, तो वही कह रहा है उस स्टेटमेंट से। आगे आते हैं, अब क्या है कि India एंड द वर्ल्ड, तो Indian land mass has a central location between the Between the East and West Asia. India is a southward extension of the Asian continent. The trans-Indian Ocean routes which connect the countries of Europe in the west and the countries of East Asia provide a strategic central Location to India. Note that the Deccan Peninsula protrudes into the Ocean Sea, thus helping India to establish close contact with the West Asia, Africa and Europe from the western coastal and with Southeast and Southeast Asia from the eastern coast. No other country has a long coastline on the Indian Ocean as India has, and indeed it is India's eminent position in the Indian Ocean which justify the naming of an ocean after it. अब मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ। देखो बच्चों, वर्ल्ड मैप में ले चलता हूँ आपको। ये देखो, थोड़ा सा बड़ा करता हूँ, एक मिनट बच्चों। देखो, वर्ल्ड में कोई भी ऐसा सी नहीं है कि जो किसी कंट्री पे रखा गया हो, लेकिन जो इंडियन सी है वो अपने प्यारे भारत के नाम पे रखा गया है। और देखो बच्चों, ये एकदम प्राइम सेंट्रल Location पे है, ठीक है। अगर हम लोग वर्ल्ड ट्रेड की बात करें तो ये एकदम सेंट्रल Location पे है। ये इंडियन ओशियन है, यहाँ से शिप आती है, शिप ऐसे फिर जाती है, फिर यहाँ से सुएज कैनाल होते हुए यूरोप की तरफ जाती है। तो ये देखो बच्चों, एकदम प्राइम Location पे है, इससे India को बहुत ही फ़ायदा हो जाता है। अब यहाँ पे देखो बच्चों, ये, ये डेक्कन प्लेटू वाला रीजन है, तो यहाँ पे बहुत सारे पोर्ट भी हैं जिससे कोई India को बहुत ही ट्रेड में फ़ायदा मिलता है। तो वही वो कहना चाह रहा है, उस स्टेटमेंट का कहने का मतलब है, ठीक है बच्चों। अब देखो इस, इस डायग्राम को देखो, तो सबसे बड़ा कंट्री कौन है एरिया वाइज अगर देखें तो वो है रसिया। उसके बाद कौन है, वो है कनाडा। उसके बाद कौन है, तो वो है यूएसए, फिर है चाइना, फिर ब्राज़ील, फिर ऑस्ट्रेलिया और उसके बाद अपना प्यारा भारत। ठीक है बच्चों, तो सातवां सबसे लार्जेस्ट कंट्री है अपना प्यारा भारत। आगे चलते हैं बच्चों, ये देखिए यहाँ पे मैप, इसमें भी पूरा ट्रेडिंग रूट है। यहाँ कोलकाता है, कोलकाता से होते हुए मुंबई, मुंबई से होते हुए रेड सी, रेड सी होते हुए हम लोग सुएज कैनाल से यूरोप। तो ये प्राइम Location में है, एकदम प्राइम Location में, हज़ारों शिप यहाँ से डेली क्रॉस करते हैं, तो इससे India को ट्रेड में भी बहुत फ़ायदा होता है। अब आगे आते हैं बच्चों, India's contact with the world have continue through ages, but But her relationship through the land route are much older than her maritime contact. अगर आपने अगर आपने अशोक के बारे में पढ़ा होगा या चंद्रगुप्त मौर्य के बारे में पढ़ा होगा तो आपको थोड़ा सा ही पता होगा कि वो सब किधर से आए थे। सब जो ग्रीक भारत में आए थे वो लैंड रूट से आए थे, सी रूट से नहीं आए थे। तो India का लैंड रूट जो है बहुत ही पुराना है, आज का नहीं है। ये सी रूट तो बहुत बाद में सब खोजा गया है, लेकिन लैंड रूट बहुत ही पुराना है, वो इस स्टेटमेंट से लिखा हुआ है। फिर क्या कह रहा है, the various passes across the mountain in the north have provided passes to the ancient traveller while the ocean restricted such interaction for a long time. तो माउंटेन, अगर आप हिमालय की बात करें तो वहाँ पे आपने सुना होगा बहुत सारे पासेस है जिससे कि ट्रैवलर्स आते थे, ट्रेड उसी पास से होता था। हिमालय में कितने सारे पास हैं। These routes have contributed in the exchange of idea and commodity since ancient time. ये जो पास होता था, road route, road, road connectivity होता था, तो उससे क्या होता था कि जैसे अगर आप एक दूसरे से मिल रहे हैं तो क्या होगा, आइडिया का एक्सचेंज हो रहा, बातें कर रहे हैं, तो उसी तरह जब ट्रेड होता था तो आइडिया का एक्सचेंज होता था। ठीक है बच्चों, these routes have contributed in the exchange of ideas and commodity since ancient time. The idea of the Upanishad and the Ramayana, the story of Panchatantra, the Indian numerals and the decimal system thus could reach many parts of the world. जैसे कि आइडिया उपनिषद, 108 उपनिषद है, रामायण है, महाभारत है, इनका आइडिया इन्हीं ट्रेड रूट से होने की वजह से ही दूसरे देशों में भी फैला। The spices, muslin and other merchandise were taken from India to different country. On the other hand, the influence of the Greek sculpture and the architectural style of dome and minaret from West Asia can be seen in different part of our country. कहने का ये कह रहा है कि जैसे कि इंटरेक्शन हुआ ग्रीक आए, में मैं आपको बताया था कि लैंड रूट से ग्रीक आए भारत, अब भारत आए तो उन्होंने अपना जो आर्किटेक्चर डिजाइन था वो उसका छाप आपको भारत में भी दिखेगा। जो आप कभी म्यूज़ियम जाइएगा तो वहाँ पे, और आगे जब आप और बड़े होंगे तो आगे के क्लास में पढ़ेंगे तब आपको पता चलेगा ग्रीन का इन्फ्लुएंस कितना है भारत में। अब नेक्स्ट है इंडियाज़ नेबर। तो देखिए जिसका भी लैंड बाउंड्री होगा तो उसका तो पड़ोसी होगा ही होगा, ठीक है। तो India occupies an important strategic position in South Asia. India has 28 state and 8 union territories. कितना स्टेट है? 28, और यूनियन टेरिटरी कितना है तो वो है 8। टोटल कितने हो गए? 36 state and union territory. India share its border with Pakistan and Afghanistan in the north west, China, Nepal and Bhutan in the north, and Myanmar and Bangladesh in the east. Our south neighbours across the sea consist of two island country, namely Sri Lanka and Maldives. Sri Lanka is separated from India by a narrow channel of sea formed by the Palk Strait and the Gulf of Mannar, while Maldives Island are situated to the south of the Lakshadweep Island. India had has had a strong geographical and historical link with her neighborhood. Look at, तो ठीक है बच्चों, देखो अब ये क्या कह रहा है कि ये श्रीलंका है, ठीक है, यहाँ पे ये इन दोनों के बीच में कौन सा स्ट्रेट है, पाल्क स्ट्रेट, तो उससे दोनों का डिवीज़न हो जाता है, बाउंड्री से शेयर नहीं करते हम लोग, सी वाइज है, ठीक है। अब ये देखो बच्चों, ये मालदीव्स है और ये लक्षद्वीप है, तो ये दोनों सी में, ओशियन में प्रेजेंट हैं। अब यहाँ पे देखो बच्चों, ये हो गया बांग्लादेश, यहाँ लैंड बॉर्डर से शेयर कर रहे हैं हम लोग। सबसे ज़्यादा अगर लैंड बॉर्डर अगर हम लोग किसी के साथ शेयर करते हैं तो वो बांग्लादेश के साथ। कितना है लेंथ, 4096, ठीक है। फिर यहाँ पे देखो बच्चों, ये है चाइना, ठीक है, चाइना के साथ हमारा बॉर्डर लगता है यहाँ पे, ये ऐसे करके, ठीक है, इधर। फिर यहाँ पे पाकिस्तान है, और ये अफगानिस्तान के साथ सबसे छोटा 88 किलोमीटर का है। फिर यहाँ पे म्यांमार के साथ हम लोग शेयर करते हैं बॉर्डर, फिर यहाँ पे भूटान के साथ शेयर करते हैं, फिर यहाँ नेपाल के साथ शेयर करते हैं। तो इन सब कंट्री के साथ शेयर करते हैं हमारा भारत का बॉर्डर। तो बच्चों इस चैप्टर में इतना ही। तो चलिए डिस्कशन पे आते हैं जो कि क्वेश्चन पे है। एक बात और आपको बता देता हूँ कि अच्छा चलिए वो क्वेश्चन में आ जाएगा, वो बता दूंगा आपको। The Tropic of Cancer does not pass through. तो देखिए बच्चों, चलिए ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है कहाँ, देखो ये जो लाइन है डॉटेड लाइन, ये डॉटेड लाइन दिख रहा है आपको, तो ये है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर। तो ये कहाँ कहाँ से पास कर रहा है, तो वो हो गया गुजरात से पास कर रहा, थोड़ा सा राजस्थान में एकदम लोएस्ट पार्ट में पास कर रहा है, फिर मध्य प्रदेश से पास कर रहा, छत्तीसगढ़ से पास कर रहा, झारखंड से पास कर रहा, वेस्ट बंगाल से पास कर रहा, बांग्लादेश तो हमारा कंट्री का पार्ट नहीं है, त्रिपुरा से पास कर रहा और मिजोरम से पास कर रहा। तो टोटल कितने हो गए, 8 स्टेट से पास कर रहा। याद रखिएगा बच्चों, कितना, 8 स्टेट से। और ये केबीसी में क्वेश्चन पूछा हुआ है, तो इसमें सही कौन सा होगा, क्या पूछा है, डज not पूछा। तो राजस्थान से पास करता है, एकदम सही, छत्तीसगढ़ से पास करता है, बिल्कुल सही, त्रिपुरा से पास करता है, बिल्कुल सही, और उड़ीसा से नहीं पास करता। तो कौन सा रॉन्ग होगा, तो बी। ठीक है बच्चों, नेक्स्ट है the eastern most longitude of India is, बताइए बच्चों कितना होगा ईस्टर्न मोस्ट, तो वो होगा 97 डिग्री 25 ईस्ट। ईस्टर्न मोस्ट पूछा है मतलब अरुणाचल प्रदेश के तरफ से, ठीक है।
अगला है Uttarakhand, Uttar Pradesh, Bihar, West Bengal and Sikkim have common frontier with, तो ये आपको पता ही है किसके साथ है, चाइना के साथ है या भूटान के साथ है, नेपाल के साथ है या फिर म्यांमार के साथ है। तो इसका सही आंसर क्या होगा? नेपाल। ठीक है, क्योंकि वेस्ट बंगाल जो है चाइना के साथ बॉर्डर शेयर नहीं करता, लेकिन वहीं अगर हम बात करें यूपी भी शेयर नहीं करता है चाइना के साथ। If you want to visit Kavaratti during, और ये कावरत्ती कहाँ पे है? लक्षद्वीप में है, ठीक है, उसका कैपिटल है। During your summer vacation which one of the following union territory of India you will be going to, तो सही आंसर अभी मैं आपको बता चुका हूँ, वो है लक्षद्वीप। ठीक है, कावरत्ती कहाँ है? लक्षद्वीप में। My friend hails from a country which does not share land boundary with India, identify the country. तो India के साथ कौन कौन बॉर्डर शेयर करते हैं? भूटान करता है, बिल्कुल सही। बांग्लादेश करता है, सबसे ज़्यादा बॉर्डर बांग्लादेश ही शेयर करता है, उसके बाद नेपाल भी करता है, ताजिकिस्तान नहीं करता। ठीक है, तो इसका आंसर क्या होगा? बी। चलिए क्वेश्चन नंबर टू का पार्ट वन करते हैं। Name the group of island lying in the Arabian Sea. Arabian Sea मैं आपको बताइए प्यारा भारत है, इधर है बे ऑफ बंगाल, इधर है अरेबियन सी। तो अरेबियन सी में कौन सा है? तो वो है लक्षद्वीप, उसका कैपिटल क्या है? कावरत्ती। ठीक है, दूसरा है name the country which are larger than India. कौन कौन सा कंट्री है? तो पहला है रसिया, उसके बाद कौन सा है? कनाडा, उसके बाद कौन सा है? यूएस, उसके बाद चाइना, उसके बाद ब्राज़ील, उसके बाद ऑस्ट्रेलिया। तो छः कंट्री India से बड़ा है, तो नाम याद रखिएगा। Next question, which island group of India lie to its south east. तो मैंने आपको बताया था ना मैप में, ये, ये, ये साउथ ईस्ट होगा, तो ये कौन सा हो जाएगा? अंडमान एंड निकोबार। ठीक है बच्चों, next is which island group, which island country are our southern neighbour. Southern neighbour कौन है? तो वो है श्रीलंका, और एक कौन हो जाएगा? मालदीव्स भी हो जाएगा। ठीक है बच्चों, ये तो थर्ड फोर्थ तो बड़ा बड़ा है, तो इसको ये आप लोग किसी किताब से देख लीजिएगा। ठीक है बच्चों, चलिए मैप स्किल में कर देता हूँ। The island group of India lying in the Arabian Sea and Bay of Bengal. The island group of, तो पहला क्या होगा? अरेबियन सी में लक्षद्वीप और बे ऑफ बंगाल में अंडमान एंड निकोबार। ध्यान रखेंगे बच्चों। The country constituting Indian subcontinent, कौन कौन सा कंट्री है? तो पहला हो जाएगा India, ठीक है, कंट्रीज पूछा है, ठीक है। दूसरा हो जाएगा पाकिस्तान, तीसरा हो जाएगा भूटान, चौथा हो जाएगा नेपाल, ठीक है, चार हो गए, नेपाल हो गया, फिर होगा बांग्लादेश, फिर होगा श्रीलंका, और, और कोई बचा, पाँच, मालदीव्स, ठीक है, सात country. The state through which the state Tropic of Cancer passes, तो मैं आपको बताया ना आठ, कौन कौन से, पहला गुजरात, दूसरा राजस्थान, तीसरा मध्य प्रदेश, चौथा छत्तीसगढ़, पांचवा झारखंड, छठा वेस्ट बंगाल, सातवां त्रिपुरा, आठवां मिजोरम, ठीक है बच्चों। चलिए नेक्स्ट है the northern most latitude in degree, तो नॉर्दर्न मोस्ट पूछा है, ठीक है, तो यहाँ वाला पूछा है जम्मू कश्मीर वाला, तो कितना है 97 डिग्री 28 मिनट है ना नॉर्थ, ऐसे ही कुछ है, देख लीजिएगा एक बार, ठीक है। The southern most latitude of the Indian mainland in degree कितना है वो, वो सॉरी नॉर्दर्न मोस्ट का कितना है, अ, 37 डिग्री है, और साउदर्न मोस्ट का 8 डिग्री है, ठीक है बच्चों, ये ध्यान रखिएगा। अगला है the eastern and western most longitude in degrees, eastern most का है, अ, 97 डिग्री ईस्टर्न मोस्ट अरुणाचल तरफ का, और गुजरात तरफ वाला कितना है 68 डिग्री ईस्ट, ये भी याद रखिएगा। The place situated on the three seas, वो कौन सा होगा, तीन सी में कौन है, ये श्रीलंका है, ठीक है। कैसे कि देखो इंडियन ओशियन हो गया, नहीं नहीं India कह लीजिए, क्योंकि देखिए यहाँ पे हो गया अरेबियन सी, ये हो गया, ए, बे ऑफ बंगाल, और ये हो गया इंडियन ओशियन, तो ये थ्री सी पे सिचुएटेड है, तो ये अपना प्यारा भारत होगा। The state separating Sri Lanka from India, तो वो कौन सा है, पाल्क स्ट्रेट, अभी आपको बताया था। The union territories of India की बात कर रहा है, तो कौन कौन सा है, पहला है, अ, अंडमान एंड निकोबार, दूसरा है लक्षद्वीप, ठीक है, तीसरा है Ladakh, union territory of Ladakh, फिर यूनियन टेरिटरी ऑफ जम्मू कश्मीर, ठीक है, फिर कौन सा होगा, अ, चंडीगढ़ हो गया, वो भी एक यूनियन टेरिटरी है, दिल्ली हो गया, ठीक है, कितना हुए हैं छः, फिर यूनियन टेरिटरी ऑफ, अ, पौंडीचेरी सात हुए, फिर एक है, अ, दमन एंड दीव, दादरा एंड नगर हवेली, दमन एंड दीव, दादरा एंड नगर हवेली, सब इंक्लूडेड है, तो टोटल आठ यूनियन टेरिटरी है, ठीक है, तो इसका भी आंसर हो गया। तो चलिए बच्चों इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।